हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम लोग सीखने जा रहे हैं excel के टॉप शॉर्टकट्स, जो जानना आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ताकि ऑफिस में जो काम आप लोग करें वो बहुत ही क्विकली कर सकें। तो देखिए, सबसे पहला जो शॉर्टकट है कंट्रोल ई, जो कि फ्लैश फिल टूल का शॉर्टकट है। सबसे पहले इसको सीखते हैं। यहाँ पे मैंने फर्स्ट नेम और लास्ट नेम दो अलग अलग कॉलम में रखा है और मुझे बिना फंक्शन का इस्तेमाल किए फुल नेम निकालना है। तो मुझे करना क्या होगा कि मैं यहाँ इस सेल में जहाँ पे फुल नेम मुझे लिखना है, पहले मैं फर्स्ट नेम लिखूंगा जो कि पहले कॉलम का वैल्यू है, और उसके बाद स्पेस देने के बाद मैं लास्ट नेम लिख के इंटर प्रेस कर दूंगा। तो ये एक जो रिकॉर्ड है, जो पहला रिकॉर्ड है, उसका फुल नेम यहाँ पे आ गया। अब इसको सेलेक्ट करने के बाद मैं दबाऊंगा कीबोर्ड से कंट्रोल के साथ ई। आप देखेंगे देखेंगे कि ये सारा जो फुल नेम है अलग अलग रिकॉर्ड्स का वो यहाँ पे चला आया। तो ये तो हो गया कि कैसे आप दो कॉलम के वैल्यू को बिना फॉर्मूला से आपने जोड़ दिया फ्लैश फिल के जरिए। अब देखते हैं कि अब ये जो फुल नेम आपका आया है, एम एस धोनी या सचिन तेंदुलकर या रविंद्र जडेजा या विनोद कांबली, आपको इसमें से फर्स्ट नेम और लास्ट नेम को अलग अलग करना है, वो भी बिना किसी फॉर्मूला का इस्तेमाल किए हुए। तो यहाँ पे आपको जो पहला नेम है फुल नेम का, वो टाइप करके इंटर प्रेस कर देना है और वापस सेलेक्ट कर लेना है उस सेल को जहां पे वो फर्स्ट नेम आया है, और उसके बाद कीबोर्ड से प्रेस करना है कंट्रोल ई। आप पाएंगे कि सारे सेल्स में फर्स्ट नेम आ चुके हैं। इसी तरह से आपको जहां पे लास्ट नेम निकालना है वहां पे लास्ट नेम पहले रिकॉर्ड का टाइप करके इंटर प्रेस कर देना है, वापस चले जाना है उस सेल के ऊपर, और उसके बाद कीबोर्ड से प्रेस करना है कंट्रोल के साथ ई। तो आप पाएंगे कि यहां पे लास्ट नेम आ गया। बड़ा ही इंटरेस्टिंग चीज है, टूल है ये, और इसके ऊपर मैंने एक वीडियो अलग से बना के डाली हुई है, जो जिसका डिस्क्रिप्शन, जिसका लिंक जो है आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप चाहें तो वहां से फुल वीडियो देख सकते हैं फ्लैश फिल के ऊपर। चलिए बढ़ते हैं अगले शॉर्टकट के ऊपर। देखिए यहाँ पे सपोज आपको एक स्माइली कहीं पे यहाँ पे लाना है, हंसता हुआ चेहरा, स्माइली फेस, तो आपको अल्ट के साथ न्यूमेरिक कीवर्ड कीपैड से अल्ट के साथ आपको वन प्रेस कर देना है। जैसे ही आप वन प्रेस करेंगे तो आप पाएंगे कि वहां पे स्माइली फेस आ चुका है। देखिए फिर से मैं यहाँ पे अगले किसी सेल में अल्ट के साथ वन प्रेस करता हूं, ये आपका स्माइली फेस आ गया। तो चलिए बढ़ते हैं अपने अपने अगले शॉर्टकट के ऊपर। देखिए यहाँ पे सपोज आपको एक particular range of cells select करना है, तो मैनुअली आप ऐसे ड्रैग करके ऐसे सेलेक्ट करते हैं। अगर ये कम सेल्स होता है, रेंज होता है, तो ये सिलेक्शन आप माउस से कर भी सकते हैं, लेकिन अगर यही सिलेक्शन आपका बहुत ज़्यादा होता है तो आपको बहुत ज़्यादा समय लगता है आप ऐसे डाउनवर्ड सेलेक्ट करते चले जाते हैं तो बहुत ज़्यादा आपका समय चला जाता है। आपको करना कुछ नहीं है, इसके लिए आपको रेंज का जो पहला सेल है उसको उस पर क्लिक करना है ताकि वो सेलेक्ट हो जाए। उसके बाद कीबोर्ड से आपको प्रेस करना है F5 बटन। जैसे ही आप F5 प्रेस करेंगे आपके सामने गो टू का डायलॉग बॉक्स चला आएगा। यहाँ पे पहले से जो लिखा हुआ है रेफरेंस बॉक्स में उसको आपको मिटा देना है। अब यहाँ पे आपको देखना है कि रेंज में आपका जो लास्ट कॉलम है वो कौन सा है। सपोज मैं रोल के साथ यहाँ एड्रेस तक सेलेक्ट करता हूं तो यहाँ पे मेरा जो लास्ट कॉलम है वो सी है। हो सकता है आपका डी ई एफ जी जहां तक भी जाए। उसके बाद कितना रो आपको सेलेक्ट करना है। सपोज मुझे 100 रो सेलेक्ट करना है, मैंने 100 टाइप कर दिया। अब देखेंगे कि ये जो रेफरेंस वाला बॉक्स है यहाँ पे सी हंड्रेड आ चुका है। अब आपको ऐसे ही नॉर्मली ओके पे क्लिक नहीं करना है, बहुत ध्यान देंगे, शिफ्ट को कीबोर्ड से प्रेस किए रहना है और उसके बाद ओके पे क्लिक करना है। जैसे ही आप ओके पे क्लिक करेंगे आप पाएंगे कि ये देखिए आपका पूरा ए वन, ए के टू से सी के हंड्रेड तक जहां तक आपने रेंज दिया था वो सेलेक्ट हो गया। अभी चलिए यहां से मैं बॉर्डर यहां से लगा देता हूं, ऑल बॉर्डर्स, और फिर मैं यहां वापस चला जाता हूं। देखिए ये आपका ये पूरा सेलेक्ट हो गया है। ओके, अभी अगर आप रेंज ऑफ सेल्स को सेलेक्ट करना चाहते हैं नीचे के तरफ तो आपको शिफ्ट के साथ डाउन एरो यूज करना पड़ता है। अगर आप ऊपर की तरफ जा, जाना चाहते हैं सिलेक्शन के साथ तो शिफ्ट के साथ अप एरो प्रेस करना पड़ता है। उसी ढंग से अगर आपको दाहिने सेलेक्ट करना है तो शिफ्ट के साथ राइट एरो सेलेक्ट करना, प्रेस करना पड़ता है, और अगर आपको बाएं की तरफ सेलेक्ट करना है तो आपको शिफ्ट के साथ लेफ्ट एरो यूज करना पड़ता है। ये बहुत ही नॉर्मल शॉर्टकट है, लेकिन देखिए excel में आपको ये सिलेक्शन एक्टिवेट करना होगा। आप शुरू में क्या करें, कीबोर्ड से आपको प्रेस कर देना है F8 की। जैसे ही आप F8 करेंगे तो आपका सिलेक्शन मोड एक्टिवेट हो गया। ध्यान रखेंगे ये जो F8 की है ये टॉगल की है, इसी, इससे सिलेक्शन मोड एक्टिवेट भी होता है और डीएक्टिवेट भी हो गया होता है। तो चलिए अभी मैंने F8 प्रेस करके सिलेक्शन मोड को एक्टिवेट किया है। अब आप कुछ, आपको कोई शिफ्ट की का यूज नहीं करना है, आपको सिंपली राइट एरो दबाना है। आप देख, देख पा रहे होंगे कि दाहिने की तरफ जो है ये सिलेक्शन होता जा रहा है। अगर आप डाउन एरो दबाएंगे तो नीचे की तरफ सिलेक्शन हो जाएगा बिना शिफ्ट की के। अगर आप अप एरो दबाएंगे तो ऊपर की तरफ सिलेक्शन हो जाएगा। और उसी ढंग से अगर आप ऐसे क्लिक भी करेंगे ना माउस से तो जहां तक क्लिक करेंगे वहां तक आपका ये सेलेक्ट हो जाएगा। वापस आपको डीएक्टिवेट करने के लिए कीबोर्ड से अगेन F8 दबाना है, तो आप देखेंगे कि अब देखिए आपका ये डीएक्टिवेट हो गया। चलिए एक बार मैं दाहिने और ऊपर के लिए, बाएं और ऊपर के लिए एक बार फिर से मैं F8 की दबाता हूं और अब देखिए आप बाएं एरो की से, लेफ्ट एरो की से आप बाएं की तरफ सिलेक्शन कर रहे हैं बिना शिफ्ट के।
और अप एरो से ऊपर की तरफ आप सेलेक्ट कर पाएंगे बिना शिफ्ट की के मदद से। तो चलिए मैं एक बार फिर से इसको F8 दबा के डीएक्टिवेट कर देता हूं। अब देखिए एक बहुत ही इंटरेस्टिंग शॉर्टकट है जो शायद आप लोग जानते होंगे, F4। ये आपके लास्ट कमांड को एक्टिवेट कर, रिपीट करता है। जैसे सपोज कि ये जो रोल है, या सपोज मैंने नेम कॉलम को सेलेक्ट किया और इसको यहां से कर दिया बोल्ड, और इसके ऊपर कोई मैं यहां से कलर लगा देता हूं। ओके, एक कलर मैंने लगा दिया फिल कलर, और यहां से मैंने एक कलर सेलेक्ट भी कर लिया एज अ फॉन्ट कलर। अब मैं चाहता हूं कि यही सारा फॉर्मेटिंग यहां पे भी लागू हो जाए, तो मुझे करना क्या है, इस सेल पे क्लिक करना है, या आप चाहें तो मल्टीपल सेल्स भी सेलेक्ट कर सकते हैं, और कीबोर्ड से आपको दबाना है F4। आप देखेंगे कि वही कमांड आपका रिपीट हो गया, और यही वजह है कि जो फॉर्मेट आपने अप्लाई किया था जस्ट प्रीवियस सेल में, जो आपका लास्ट जॉब डन था, वही काम आपका यहाँ पे रिपीट हो गया है। चलिए अब यहाँ पे सपोज कि एक यहाँ पे मैं लिखता हूं सचिन, और इस सचिन के लिए मुझे यहाँ पे को एक कमेंट इंसर्ट करना है कि जिसमें मुझे सचिन के बारे में लिखना है, तो मुझे कीबोर्ड से प्रेस करना होगा शिफ्ट के साथ F11। जैसे ही देखिए ये शिफ्ट के साथ F11 प्रेस करने से क्या होता है कि आपका एक नया वर्कशीट चला आता है। ये इंपॉर्टेंट है, शिफ्ट के साथ आप F11 प्रेस करेंगे एक नया आपका वर्कशीट चला आएगा। ठीक है, अब सपोज कि मुझे यहां पे इस पर्टिकुलर सेल के लिए कोई कमेंट इंसर्ट करना है, अगर मुझे ऐसा करना है तो मैं शिफ्ट के साथ F के F2 प्रेस करूंगा। इस सेल को मुझे सेलेक्ट कर लेना है जिसके लिए मैं चाहता हूं कि इसके लिए एक कमेंट इंसर्ट हो। अब मैं कीबोर्ड से शिफ्ट के साथ F2 जैसे ही प्रेस करूंगा, आप देख रहे होंगे अपने स्क्रीन पे कि दाहिने तरफ एक छोटा सा बॉक्स आ गया है, कमेंट बॉक्स है। अब मैं यहां पे लिख देता हूं कुछ कमेंट में, जो भी आपको कमेंट लिखना है, तो आप देखेंगे कि वो कमेंट वहां पे इंसर्टेड है। जब आप वहां पे जाएंगे तो ये आपका एक्टिवेट होगा, हट जाएंगे तो डीएक्टिवेट हो जाएगा। ठीक है, तो यहां पे हम लोगों ने दो चीज सीखा। एक चीज सीखा कैसे आप कमेंट इंसर्ट करते हैं, जिसके लिए आप यूज कर रहे थे शिफ्ट के साथ F2, और दूसरा चीज आपने सीखा शिफ्ट के साथ F11, जिससे एक नया वर्कशीट आ सकता है। अब यहां पे एक चीज है, जैसे मुझे फॉर्मेट सेल्स अगर एक्टिवेट करना है तो मैं यहां कंट्रोल के साथ वन प्रेस करूंगा तो देखिए फॉर्मेट सेल्स का डायलॉग बॉक्स आ सकता है, आ जाता है यहां पे, जहां से मैं अलग-अलग फॉर्मेट्स यहां से अप्लाई कर सकता हूं। मैंने ऐसा इसलिए बताया, देखिए ये तो बहुत कॉमन सा शॉर्टकट था, लेकिन अब मैं यहां पे क्या कर रहा हूं, मैं यहां चाहता हूं कि मैंने कुछ एड्रेस लिखे हैं, मैं चाहता हूं इन एड्रेसेस को मैं हाइड करना चाहता हूं। ओके, तो मुझे ये एक नॉर्मल तरीका है कि आप क्या कर, करेंगे कि इन, इन सेल्स को सेलेक्ट कर लेंगे जिसमें टेक्स्ट लिखा हुआ है जिसको हाइड करना है, और सिंपली यहां से आप टेक्स्ट का कलर वही कर लेते हैं जो आपके बैकग्राउंड का कलर है, तो ये आपका हाइड हो गया। लेकिन एक्चुअली ये बेटर तरीका नहीं है, क्योंकि अगर यहाँ पे कोई सपोज यहाँ से कोई दूसरा, अगर सपोज यहाँ से एक बैकग्राउंड कलर ही कोई सेलेक्ट कर ले अलग, तो आप देखेंगे कि आपका जो टेक्स्ट का कलर था वो उस पर्टिकुलर बैकग्राउंड में के वजह से वो हाईलाइट हो गया है। तो ये तरीका एक्चुअली बढ़िया नहीं है। आपको करना क्या चाहिए, आपको इन सारे सेल्स को सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद कीबोर्ड से दबाना है कंट्रोल के साथ वन, ताकि फॉर्मेट सेल्स का डायलॉग बॉक्स आ जाए। वहां पे चाहे जो भी टैब एक्टिवेटेड हो, आपको क्लिक कर देना है नंबर टैब पे और चले आना है कस्टम में। यहां पे जनरल में आप देखेंगे, यहां जनरल को मिटा देना है जो ऊपर लिखा हुआ है, और यहां पे तीन बार सेमी कोलोन लिख के ओके कर देना है। जैसे ही आप ओके करेंगे आप पाएंगे कि देखिए ये एक्चुअली हाइड हो गया। आप देख पा रहे होंगे इसका कलर चेंज नहीं हुआ क्योंकि अभी ये रेड बैकग्राउंड में है। अभी अगर मैं यहां से बैकग्राउंड हटा भी दूं, यहां से अगर सपोज मैं यहां से बैकग्राउंड हटा देता हूं नो फिल, तो देखिए ये आपका हिडन हो गया टेक्स्ट। तो ये आपका कंट्रोल वन एंड प्लस वहां पे जनरल के साथ तीन बार सेमी कोलोन का ये तरीका हो गया। अभी आप चाहते हैं कि ये देखना कि ये जो आपका मैटर है ये, या सपोज इस शीट का जो मैटर है ये आपका कैसा प्रिंट आउट में दिखेगा, तो आपको कीबोर्ड से दबाना है कंट्रोल के साथ F2। जैसे ही आप कंट्रोल के साथ F2 दबाएंगे आप देखेंगे कि ये प्रिंट प्रीव्यू सेक्शन आपका खुल गया है और जहां पे आप देख पा रहे हैं कि एग्जैक्टली ऐसा प्रिंट होगा। चलिए यहां से वापस चलते हैं। अभी अगर आपको मैं एक चीज इंटर से भी आप पेस्ट कर सकते हैं, जैसे सपोज कि यहां पे मैंने कुछ रॉल लिखे, ओके। अब नॉर्मली लोग क्या करते हैं कि इन सारे सेल्स को सेलेक्ट करने के बाद कीबोर्ड से कंट्रोल के साथ सी प्रेस करते हैं और जहां पे भी पेस्ट करना होता है वहां पे जाने के बाद वो कंट्रोल के साथ भी यूज करते हैं। लेकिन अभी ये कंट्रोल सी से मैंने सेलेक्ट किया है, ये सिलेक्शन एक्टिव है। अब मैं सीधा यहां से कीबोर्ड से इंटर दबा देता हूं। ये देखिए आप इंटर की से भी पेस्ट कर सकते हैं, ओके। तो उम्मीद करता हूं कि अभी तक ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लग रहा होगा। एक लाइक जरूर दे दें ताकि जो भी मैं मेहनत कर रहा हूं इस वीडियो को बनाने के पीछे वो सफल हो जाए। चलिए बढ़ते हैं अगले शॉर्टकट के ऊपर। यहां पे देखिए, यहां पे मैंने कुछ सेल्स मेरे पास हैं। पहले मैं उससे पहले चलिए इसको मैं क्लियर कर देता हूं। एक चीज मैं बता रहा हूं आप लोगों को, बहुत ध्यान से देखेंगे। सपोज यहां पे मैंने ये मल्टीपल सेल्स यहां से सेलेक्ट किए, ओके।
अभी आपको सब में कोई एक पर्टिकुलर मैसेज प्रिंट करना है, जैसे सपोज हैप्पी, ये एक पर्टिकुलर वैल्यू, वो टेक्स्ट वैल्यू भी हो सकता है, कोई डेट भी हो सकता है, कोई बुलियन वैल्यू भी हो सकता है, कोई नंबर भी हो सकता है। चलिए मैंने एक टेक्स्ट लिया, मुझे हैप्पी प्रिंट करना है। अभी कंट्रोल के साथ अगर आप इंटर प्रेस कर देते हैं कीबोर्ड से तो आप पाएंगे कि जो भी सेलेक्टेड सेल्स हैं उन सारे सेल्स में ऑटोमेटिकली वही मैटर आ गया जो मैंने अभी अभी टाइप करके और उसके बाद कंट्रोल के साथ इंटर प्रेस किया था। चलिए कंट्रोल जेड से इसको हटा देते हैं। अगर मैं इतना सेलेक्ट करके और यहां पे मैं लिखूं 12 और उसके बाद मैं कंट्रोल इंटर प्रेस करूं तो आप पाएंगे कि ये सारे सेल्स में 12 आ चुके हैं। अगर मैं यहां से देखिए कंट्रोल की दबाने के बाद मैं ये एक्सटेंड करता हूं सिलेक्शन और यहाँ पे मैं इतना सेलेक्ट कर लेता हूं और उसके बाद सपोज मैं यहाँ पे ट्रू लिखता हूं और कंट्रोल के साथ इंटर मैं यहाँ से प्रेस करता हूं कीबोर्ड से, तो आप देखेंगे कि सब में ट्रू वैल्यू आ चुका है। सवाल है इसका इस्तेमाल क्या है, तो चलिए यहाँ रियल लाइफ का इस्तेमाल हम लोग सीखते हैं कंट्रोल इंटर का। जैसे यहाँ पे मैंने कुछ स्टूडेंट्स का फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स का मार्क्स रखा है। यहाँ पे कुछ स्टूडेंट का किसी एक सब्जेक्ट का मार्क्स, किसी का किसी दो सब्जेक्ट का मार्क्स, तो किसी स्टूडेंट का तीनों सब्जेक्ट का मार्क्स नहीं है। तो अगर ऐसा सिचुएशन है और आपको कहा जाता है कि जहां जहां स्टूडेंट का मार्क्स नहीं वहां पे आप एब्सेंट लिख दो, तो मुझे क्या करना है, मैं यहां से ये सारे रेंज को सेलेक्ट कर लूंगा। उसके बाद कीबोर्ड से मैं दबाऊंगा F5 बटन। जैसे ही मैं F5 दबाऊंगा तो यहां पे आपके सामने गो टू का डायलॉग बॉक्स स्क्रीन पे आ जाएगा। आपको यहां से स्पेशल बटन पे क्लिक करना है और ब्लैंक्स वाले रेडियो बटन को क्लिक करना है, सेलेक्ट करना है और ओके कर देना है। तो इससे ये होगा कि वो जो सेलेक्टेड रेंज ऑफ सेल्स था उसमें जितने भी ब्लैंक सेल्स हैं वो सारे सेलेक्ट हो गए। अब आपको उनमें क्या फिल करना था, तो सब में मुझे एब्सेंट फिल करना है, तो मैं एब्सेंट लिख दूंगा और कंट्रोल के साथ इंटर दबा दूंगा। तो आप देखेंगे कि एक ही बार में ये सारे ब्लैंक सेल्स में एब्सेंट वैल्यू चले आए हैं। तो बहुत ही यूनिक ये शॉर्टकट है, बहुत ही काम आने वाला शॉर्टकट है। कमेंट जरूर करेंगे इसके बारे में। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले शॉर्टकट के ऊपर। यहाँ पे देखिए मैंने कुछ आइटम्स का नाम रखा है, जैसे लक्स है, निरमा है, हमाम है। इस, इन सारे आइटम्स में यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे बहुत सारे आइटम्स डुप्लीकेट्स भी हैं। अब यहाँ पे आपको पता करना है कि इसमें से यूनिक आइटम कौन-कौन सा है। वैसे इन आइटम का नाम दिखाओ जो यूनिक है, तो आपको कीबोर्ड से अल्ट के साथ डाउन एरो की का इस्तेमाल करना है। आपके सामने देखिए डव, हमाम, लक्स और निरमा, ये सारे वैल्यूज आ गए हैं जो कि यूनिक वैल्यूज हैं। इसका इनका और भी इस्तेमाल है। जैसे यहाँ पे आपको कोई एक पर्टिकुलर नेम आपको टाइप करना है, लेकिन आप टाइप नहीं करना चाहते हैं। आपको क्या करना है, ब्लैंक सेल जहां आपको टाइप करना है उसको सेलेक्ट करना है, कीबोर्ड से अल्ट के साथ डाउन एरो प्रेस करना है और उस आइटम को सेलेक्ट करना है डाउन या अप एरो की का इस्तेमाल करके जिसको आपको लिखना है, और सेलेक्ट करने के बाद आप इंटर दबा देंगे, आपके सामने वो पर्टिकुलर टेक्स्ट ऑटोमेटिकली लिखा हुआ चला आएगा। तो ये आपका जो है अल्ट के साथ डाउन एरो की का मैंने इस्तेमाल करके दिखा दिया। ओके, अभी मुझे यहां पे, जैसे मैं यहां पे लिखता हूं पंकज, ओके, मैंने यहां पंकज लिख दिया। अब मुझे इसी सेल में नए लाइन में कुछ लिखना है। अगर मैं इंटर प्रेस कर दूंगा ना तो मैं अगले सेल पे चला आऊंगा और मैं जो टाइप करूंगा वो अगले सेल में आ जाएगा। लेकिन देखिए इसका भी उपाय है। क्या उपाय है भाई? तो सपोज कोई एक नाम मैंने यहां पे पहले लिख दिया, लिखने के बाद आपको क्या करना है, कीबोर्ड से प्रेस करना है अल्ट के साथ इंटर, फिर सेकेंड नाम, फिर अल्ट के साथ इंटर, फिर थर्ड नाम, फिर अल्ट के साथ इंटर, फिर फोर्थ नाम एंड सो ऑन। फाइनली जब आपका पूरा लिखा हुआ मैटर कंप्लीट हो जाए तो आपको इंटर प्रेस कर देना है। देखिए ये आपका रैप टेक्स्ट टाइप का इफेक्ट शॉर्टकट में आ गया अल्ट के साथ इंटर की का इस्तेमाल से। ओके, चलिए बढ़ते हैं अपने अगले शॉर्टकट के ऊपर। देखिए यहां पे बहुत ध्यान से समझेंगे, कुछ बेसिक शॉर्टकट्स भी मैं, मैं बता रहा हूं। जैसे अगर कंट्रोल की के साथ, पहले मैं एरो कीज के बारे में बताता हूं। डाउन एरो से आप डाउनवर्ड एक एक सेल नीचे की तरफ जाते हैं, जबकि राइट एरो से आप दाहिने एक एक सेल जाते हैं। अप एरो से आप ऊपर के तरफ एक एक सेल जाते हैं और लेफ्ट एरो से आप बाएं तरफ एक एक सेल मूव करते हैं। लेकिन अगर मैं कंट्रोल के साथ डाउन एरो दबाऊं तो मेरा जो डाटा लिखा हुआ है मैं उसके बिल्कुल आखिरी सेल में डाउनवर्ड्स चला जाऊंगा। अगर मैं कंट्रोल के साथ राइट एरो दबाऊं तो जहां मेरा डाटा राइटवर्ड्स खत्म हो रहा है वहां मैं चला जाऊंगा। अगर मैं कंट्रोल के साथ अप एरो दबाऊं तो ऊपर की तरफ जहां डाटा मेरा खत्म हो रहा है वहां तक चला जाऊंगा और कंट्रोल के साथ लेफ्ट से मैं बाएं के तरफ चला जाऊंगा। ठीक है, इसी ढंग से अगर आप कंट्रोल शिफ्ट और डाउन दबाते हैं तो ये देखिए आपका जहां तक डाटा आपका है वो पूरा सेलेक्ट हो गया। अगर आप कंट्रोल के साथ शिफ्ट दबाने के बाद अप एरो दबाते हैं तो आप ऊपर की तरफ पूरा सेलेक्ट हो जाएगा। कंट्रोल शिफ्ट के साथ अगर आप राइट एरो दबाते हैं तो दाहिने तरफ पूरा सेलेक्ट हो जाएगा। और इसी ढंग से अगर आप कंट्रोल के साथ शिफ्ट के साथ लेफ्ट एरो दबाते हैं तो आप पाएंगे कि ये पूरा आपका लेफ्ट के तरफ जो है ये यहां से यहां तक सेलेक्ट हो चुका है। ठीक है, तो ये कंट्रोल के साथ मैंने सिंपली सिंपल एरो कीज का इस्तेमाल बताया, फिर कंट्रोल के साथ एरो कीज का इस्तेमाल बताया और उसके बाद कंट्रोल के साथ शिफ्ट के साथ एरो की का इस्तेमाल बताया। अब देखिए मैं यहां किस रो में हूँ? मैं हूँ चौथे रो में, और मैं यहाँ कंट्रोल के साथ कीबोर्ड से स्पेस को सेलेक्ट करता हूँ तो ये चौथे रो को नहीं बल्कि जिस कॉलम में हूँ मैं, किस कॉलम में था, बी कॉलम में था, ये सेलेक्ट हो गया। अगर आप सपोज यहाँ इस कॉलम में और आप कंट्रोल के साथ स्पेस दबाते हैं तो आपका वो पूरा कॉलम सेलेक्ट हो जाएगा। लेकिन अगर आपको ये तीसरा रो सेलेक्ट करना है, देखिए आप उसी तीसरे रो के किसी एक सेल में हैं, कहीं भी हो सकते हैं, तो आपको शिफ्ट के साथ स्पेस दबाना है। आप पाएँगे कि आपका वो पूरा रो सेलेक्ट हो गया है। इसी ढंग से अगर आप कंट्रोल के साथ शिफ्ट के साथ स्पेस दबाएँ तो वो पूरा आपका डेटा सेलेक्ट हो जाएगा। ये देखिए बिल्कुल अलग है कंट्रोल ए से। ओके, ये पूरा डेटा एक्टिव जो डेटा रेंज होता है ना, जहाँ पे आप काम कर रहे हैं, वो पूरा डेटा रेंज को सेलेक्ट करने के काम में आता है। अभी देखिए आप चाहते हैं कि ये आपका जो डेटा रेंज है जिसको आपने कंट्रोल शिफ्ट और स्पेस से सेलेक्ट किया है, इस पे आप ऑल बॉर्डर्स लगाना चाहते हैं, तो आपको कीबोर्ड से अल्ट प्रेस करना है और उसके बाद एच बी ए ये आपको टाइप कर देना है। अल्ट के साथ एच बी ए, आप देखेंगे कि ये आपका पूरा जो सिलेक्टेड रेंज ऑफ सेल्स था उसमें ऑल बॉर्डर लग चुका है। अभी आपको इसको हटाना है तो ये पूरा आपको रेंज सेलेक्ट करना होगा और कंट्रोल के साथ शिफ्ट के साथ अंडर स्कोर आपको प्रेस करना है। जहाँ शिफ्ट मैंने इसलिए प्रेस किया ताकि वो माइनस ना प्रिंट होके एक्टिवेट होके वहाँ पे अंडर स्कोर आए। तो आप देखेंगे कि यहाँ पे आपका ये ऑल बॉर्डर लग गया। चलिए एक बार इसको और करके देखते हैं। मुझे यहाँ तक बॉर्डर लगाना है, मैंने कीबोर्ड से अल्ट एच बी ए प्रिंट किया, ये देखिए आपका ऑल बॉर्डर लग गया। अभी हटाना है, आप कंट्रोल के साथ शिफ्ट के साथ अंडर स्कोर प्रेस करते हैं, आपका ये शॉर्टकट हट गया। अभी सपोज मैं यहाँ पे कोई प्राइस लिखता हूँ, सपोज 199, यहाँ पे मैं लिखता हूँ 299, यहाँ पे मैं लिखता हूँ 544। अभी सपोज ये 299 जो है यहाँ पे कट मार्क मुझे लगाना है, बीच से कटा हुआ जिसको स्ट्राइक थ्रू भी बोलते हैं, तो मुझे कंट्रोल के साथ 5 प्रेस करना होगा कीबोर्ड से। देखिए जैसे ही मैं कंट्रोल के साथ 5 प्रेस करूँगा, आप देख पा रहे होंगे अपने स्क्रीन पे 299 को मैंने सेलेक्ट करके ऐसा किया तो 209 बीच से क्रॉस हो गया, जो बता रहा है कि ये अभी फिलहाल अनअवेलेबल है। बहुत ही इंपॉर्टेंट शॉर्टकट है ये, याद रखेंगे कंट्रोल के साथ F5। चलिए बढ़ते हैं अभी, अभी अपने अगले शॉर्टकट के ऊपर। देखिए कंट्रोल के साथ प्लस, यहाँ पे मैं तीसरे रो में और दूसरे कॉलम में हूँ, मैं कंट्रोल के साथ प्लस जैसे ही दबाता हूँ, यहाँ पे ध्यान देंगे कंट्रोल के साथ जैसे ही मैं प्लस दबाता हूँ तो आपके सामने इंसर्ट का डायलॉग बॉक्स चलाएगा। यहाँ ध्यान देंगे कि जो प्लस दबाना है वो न्यूमेरिक कीपैड से दबाना है, ठीक है। चलिए एक बार मैं फिर से बता देता हूँ। मैं यहाँ पे कहीं एक जगह पे हूँ और मुझे कंट्रोल के साथ ये न्यूमेरिक कीपैड से मैंने प्लस दबाया, आपके सामने ये इंसर्ट का डायलॉग बॉक्स आ गया। आप चाहें तो इंटायर रो यहाँ से एक पूरा रो इंसर्ट कर सकते हैं। चलिए मैं कंट्रोल जेड से अंडू करता हूँ, फिर से कंट्रोल प्लस। आप चाहें तो इंटायर कॉलम यहाँ से इंसर्ट कर सकते हैं।
इसको भी मैं हटा देता हूं फिर से, कंट्रोल प्लस। आप चाहें तो शिफ्ट सेल राइट कर सकते हैं, फिर मैं इसको हटा देता हूं कंट्रोल के साथ प्लस, और आप चाहें तो शिफ्ट सेल डाउन भी कर सकते हैं। ये आपके ऊपर है कि आपको कौन सा ऑप्शन यूज करना है, लेकिन कंट्रोल के साथ प्लस से याद रखेंगे कि आपके सामने इंसर्ट सेल्स का डायलॉग बॉक्स आ जाएगा, जहां से आप सेल्स भी इंसर्ट कर सकते हैं, रो भी इंसर्ट कर सकते हैं एंड कॉलम भी इंसर्ट कर सकते हैं। अभी उसी ढंग से मैंने एक सेल सेलेक्ट किया और मैंने दबाया है कंट्रोल के साथ माइनस। देखिए कंट्रोल के साथ प्लस से इंसर्ट का डायलॉग बॉक्स आ रहा था, जबकि कंट्रोल के साथ माइनस से डिलीट का डायलॉग बॉक्स आ रहा है। तो जैसे मैंने एक रो या एक कॉलम या सेल को इंसर्ट किया था, यहां से अगर मैं चाहूं तो इंटायर कॉलम डिलीट कर सकता हूं। ओके, ये देखिए आपका कॉलम मिट गया। हटाता हूं कंट्रोल जेड से, फिर से कंट्रोल के साथ माइनस। आप इंटायर रो भी मिटा सकते हैं यहां से इंटायर रो को सेलेक्ट करके ओके करने पे। और चलिए फिर से कंट्रोल जेड, कंट्रोल माइनस। आप चाहें तो उस पर्टिकुलर सेल को मिटा सकते हैं और शिफ्ट सेल अप, मतलब ये 345 उसके जगह पे चला आएगा ओके करने पे। चलिए इसको भी मैं हटा देता हूं, कंट्रोल माइनस। आप चाहें तो शिफ्ट सेल लेफ्ट कर सकते हैं ताकि ये जब सेल डिलीट हो तो दाहिना वाला जो सेल है जिसमें 231 है, 231 है, वो यहां चला है। ओके, ये देखिए ऐसा भी कर सकते हैं। तो चलिए इसको भी मैं यहां से हटा देता हूं। तो ये शॉर्टकट था कंट्रोल के साथ माइनस का। ओके, अभी अगर ध्यान दे रहे हो, ध्यान देंगे कंट्रोल जीरो, ये क्या चीज है भाई? ये आपका देखेंगे ध्यान से, जैसे मुझे ये पर्टिकुलर कॉलम को हाइड करना है, लोकेशन वन वाले कॉलम को, तो मैं इस कॉलम में कोई भी एक सेल सेलेक्ट कर लूंगा कहीं पे भी, और उसके बाद मैं कंट्रोल के साथ जीरो जैसे ही दबाऊंगा आपका वो लोकेशन, वो पर्टिकुलर कॉलम जो है वो हाइड हो गया है। ठीक है, अभी अगर आपको अनहाइड करना है तो आपको कीबोर्ड से अल्ट ओ सी यू दबा देना है, अनहाइड हो जाएगा। ध्यान देंगे कंट्रोल के साथ ओ से हाइड होता है, जबकि अल्ट के साथ ओ सी यू दबाने से अनहाइड होता है। लेकिन फिर से एक बार मैं बता दे रहा हूं, कंट्रोल ओ, ये लोकेशन टू सपोज मुझे हाइड करना है, ओके, तो यहां मैंने किसी सेल को सेलेक्ट किया, कंट्रोल के साथ जीरो, ये देखिए हाइड हो गया। अभी आपको अनहाइड करना है तो आपको कीबोर्ड से अल्ट दबाना है और उसके बाद ओ सी यू जल्दी से आपको प्रेस करना है, ये अनहाइड हो जाएगा। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि आपने कंट्रोल जीरो से हाइड तो कर दिया और हाइड करने के बाद आपने कोई दूसरा कहीं पे सेल सेलेक्ट किया, वहां काम वाम किया और आप वापस यहां पे चले आए। अब आप अगर अल्ट के साथ ओ सी यू दबाएंगे तो देखिए ये अनहाइड नहीं हो रहा है। फिर से मैं कोशिश करता हूं, अल्ट ओ सी यू, देखिए अनहाइड नहीं हो रहा है। इस केस में जो कॉलम आपने हाइड किया था उसके बाएं और उसके दाहिने वाले कॉलम को आपको सेलेक्ट करना होगा। जैसे मैंने सी कॉलम को हाइड किया था तो उसके बाएं बी कॉलम को और उसके दाहिने डी कॉलम को मैंने सेलेक्ट कर लिया है। और अब मैं कीबोर्ड से अल्ट के साथ ओ सी यू दबा देता हूं, देखिए ये आपका अनहाइड हो चुका है।
ठीक है, बिल्कुल समझ में आ रहा होगा। अभी अगर आप देखें तो कंट्रोल F1, देखिए कंट्रोल F1, F1 shortcut क्या करता है, ये जो आपका रिबन वाला सेक्शन है ये अभी आपका यहां से दिख रहा है, आपको इसको हाइड करना है। आप कीबोर्ड से आपको कंट्रोल के साथ F1 दबाना होगा। जैसे ही आप दबाएंगे वो पूरा का पूरा सेक्शन आपका छिप गया, हाइड हो गया। वापस आप कंट्रोल के साथ F1 दबाएंगे, आप पाएंगे कि ये देखिए आपका पूरा जो सेक्शन है जो हाइड हो चुका था वापस उसी से ये आ चुका है। तो उम्मीद करता हूं ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही उपयोगी होगा, आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो लाइक करें, कमेंट करना ना भूलें, शेयर कर दें दोस्तों के बीच ताकि उन लोगों को भी ये इन्फॉर्मेशन मिल सके। और जो लोग हमारे चैनल के साथ अभी-अभी जुटे हैं वो इस चैनल को प्लीज़ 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 सब्सक्राइब कर दें ताकि हम लोगों का भी मोटिवेशन बढ़ता रहे। बेल बटन को हिट करना ना भूलें ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंचे। वीडियो के लास्ट तक बने रहने के लिए आप लोगों का बहुत-बहुत धन्यवाद। Thanks, thanks a lot.